Welcome to online free Study, स्वागत है आपका Online free Study. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में देखने वाले हम एनालिसिस जो कि आबकारी का 2023 में आज 23 तारीख है, उसकी फर्स्ट शिफ्ट जो है वो हो चुकी है। उस फर्स्ट शिफ्ट का जो है क्वेश्चन हम लेके आ गए हैं। ओके, और इस फर्स्ट शिफ्ट में देखेंगे कि बहुत ज़्यादा जो है अगर आप बात करेंगे जो स्टूडेंट बोल रहे हैं कि क्वेश्चन जो है नहीं आ रहे हैं, क्वेश्चन जो है समझ में नहीं आ रहे, लेकिन आज हमने देखा है कि क्वेश्चन काफ़ी हद तक जो है ठीक आए हैं। देखा जाए स्टूडेंट यही कह रहे हैं कि मैथ और रीजनिंग जो है थोड़ा टफ आ रहा है। बाकी जो है करंट अफेयर जो है अगर बात करें 2022 का ही पूछा जा रहा है, पूरा का पूरा 22 का ही करंट अफेयर है। ज़्यादातर अगर आप देखेंगे तो पूरा 22 करंट अफेयर रखा है, जो भी आपने पढ़ा है सिर्फ 22 का पढ़िए, 23 का पढ़ने की इसमें अगर हम बात करें ज़रूरत है, लेकिन इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं करेगा। 23 में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 23 में एक आध ही क्वेश्चन उसका आ रहा है, बाकी आप देखेंगे तो 22 का ही याद आ रहा है। ओके, तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर जो है ये पूरे पूरे क्वेश्चन हमारे पास हैं। अगर आप चाहें तो Online free Study पे जाकर और भी बहुत सारी वीडियो जो है देख सकते हैं, जो कि प्रैक्टिस टेस्ट है हमारे, और जाकर टेलीग्राम पर इस वीडियो की पीडीएफ या किसी की भी पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, वीडियो का डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएगा। ओके, तो पहले देखिए मैं कुछ आपको क्वेश्चन यहाँ पर देखिए करा देता हूँ, उसके बाद आपको यहाँ पर मैथ के क्वेश्चन भी कराऊंगा। ओके, पहले जो आपको क्वेश्चन है वो देख लेते हैं, क्या क्वेश्चन आपको एग्जाम में आए हुए हैं वो देख लेते हैं। ओके, उसके बाद बात करेंगे और भी सारी चीज़ें हैं वो हम जो है कराएंगे आप लोगों को, ठीक है। ओके, चलिए क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर क्या है, एक मिनट रुकिए के, हाँ चलिए ये आ गए हमारे क्वेश्चन। क्वेश्चन दिया है घड़ी में चाल, ओके ये ग्यारह बज के चालीस मिनट हो रहे हैं। ओके, तो दर्पण में क्या होंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। घड़ी में देखिए, ऐसे मान लीजिए मैंने घड़ी बना ली, ओके ये घड़ी बना ली। ओके, घड़ी में कितने बज रहे हैं भाई, <clears throat> मान लेता हूँ मैं ग्यारह बज के कितने हो रहे हैं, ये ग्यारह बज के कितने हो रहे हैं भाई, ये चालीस मिनट हो रहे हैं, ठीक है। ओके, और दर्पण अगर मैं लगाता हूँ, ठीक है, क्या लगाता हूँ मैं, दर्पण अगर लगाता हूँ तो मेरे पास कितना होना चाहिए, यहाँ पर इसे मान लीजिए कि ये बारह है, ओके यहाँ पर बारह होता है और यहाँ पर क्या होता है, एक होता है, तो एक बज रहा होगा, कितना बज रहा होगा, एक बज रहा होगा, और एक बज के कितना होगा यहाँ पर देखिए चालीस है, तो ये यहाँ पर किससे जाएगा, ओके तीस से कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका बीस। ओके, कितना जाएगा, बीस मिनट, या फिर आप ट्वेंटी फाइव मिनट भी यहाँ पर दिया होगा तो ट्वेंटी फाइव मिनट, यहाँ पर इतना गैप नहीं होगा, बस ट्वेंटी फाइव या बीस मिनट होगा, तो एक बज के पच्चीस या बीस मिनट। ओके, आपका ये आंसर होगा, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्या क्वेश्चन पूछा था, चार दिन पहले मंगलवार था तो अगला मंगलवार कब होगा। ओके, जैसे मान लीजिए अगर आप एक दो तीन चार पाँच छः सात और ज़ीरो, ओके सोमवार मंगल बुध गुरु शुक्र शनि इतवार और रविवार, ओके ये है आपका, ठीक है, इसी प्रकार होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या था, चार दिन पहले, मतलब यहाँ पर अगर आप हैं, ओके इसे मान लीजिए ये सोमवार है, ये मंगलवार, आपका मंगलवार है, ओके मंगलवार है, तो एक दो ए एक दो तीन चार, आप यहाँ पर आ गए हैं। ये क्या है, छः, छः क्या है आपका, ये है सोमवार मंगल बुध गुरु शुक्र शनि, तो ये शनि है। ओके, अगला जो है सोमवार कब होगा? अगला सोमवार जो होगा वो आपसे पूछा, अगला सोमवार नहीं अगला मंगलवार पूछा है, तो एक दो ओके ये तीन ये चार ओके यहाँ पर हम यहाँ से आगे बढ़ रहे हैं। तो देखिए कितने दिन बाद होगा, तो ये देखिए एक दो तीन और ये चार, चार दिन बाद होगा। अगला सोमवार जो, अगला मंगलवार जो होगा वो कितने दिन बाद होगा? चार दिन बाद होगा। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था ओके तो ये आंसर आ गया आपका। अगला क्वेश्चन है उपराष्ट्रपति की नियुक्ति से संबंधित आर्टिकल क्या है? बहुत सिंपल है। को हमारे यहाँ पर बोला गया आर्टिकल नंबर 63 में कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। क्या बोला गया? भारत का उपराष्ट्रपति होगा। आर्टिकल नंबर 60 किसमें दिया गया है? 63 में दिया गया कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा ओके। और आर्टिकल नंबर 69 में ये बोला गया है कि उपराष्ट्रपति की शक्तियां जो होंगी वो राष्ट्रपति के समान होंगी। किसके समान होंगी? राष्ट्रपति के समान होंगी, first person of the India के समान होंगी। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि हड्डियां, हड्डियां जो होती है किस विटामिन की कमी से कमजोर होती है? Very easy question, but D is the correct answer okay, vitamin D is the correct answer. अगला क्वेश्चन पूछा छब्बीस जनवरी 2023 को चीफ गेस्ट कौन थे? क्या किस देश के राष्ट्रपति थे? ब्राजील के राष्ट्रपति थे। क्या थे? ब्राजील के राष्ट्रपति थे, ठीक है ओके, ब्राजील के राष्ट्रपति थे। क्या नाम है भैया? नाम है इनका जायर, पूरा नाम बता रहा हूँ भाई, वैसे तो आधा नाम बहुत लोगों को पता है, बोलसोनारो। क्या था? बोलसोनारो ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है बोलसोनारो, ये जो है एग्जाम में भी कई बार आ चुका है और अभी भी आएगा, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन था नोबेल पुरस्कार जो है चिकित्सा में किसे दिया गया? तो देखिएगा नोबेल पुरस्कार मैं कराऊंगा, बाकी बहुत सारी चीज़ें कराऊंगा, लेकिन आप लोग कमेंट जरूर करेंगे कि हाँ आपको करवा, आप चाहते हैं या नहीं चाहते हैं ये वीडियो, तो प्लीज़ कमेंट करेंगे। बाकी मैथ की टेस्ट आ ही रही है तो मैथ का टेस्ट आप लगा सकते हैं ओके। तो यहाँ पर नोबेल पुरस्कार जो दिया गया है वो दिया गया है स्वांते, क्या दिया गया है? स्वांते ओके, स्वांते याद रख लीजिए, बाकी पावो इनका नाम है ओके, स्वांते पावो, बस ओके, इतना आपका याद रखना है। आर्टिकल नंबर 41 और आर्टिकल नंबर 42 स्टूडेंट में बोला तो 42 जो कहता है वो क्या कहता है? किसी व्यक्ति को काम करना शिक्षा के लिए और उसकी लोक सहायता के लिए या लोक सहायता का उसका अधिकार जो है उसको पाने के लिए उसका अधिकार उसे प्राप्त होगा। आर्टिकल नंबर 41 ये कहता है। आर्टिकल नंबर 42 कहता है जो भी प्रसूति है या फिर जो महिला है ओके, उसके लिए जो है, आ, सहायता उपबंध जो है इसमें किया गया है। और क्या किया गया है? किसी व्यक्ति को काम का ओके, जो, आ, जो काम करते हैं उसका क्रियान्वयन यानी कि जो किस प्रकार काम करता है, मनोविचार उसका जो है, उसकी दशाओं को जो है, उसकी दशाओं को देखना या उसकी, आ, मतलब उसके अधिकार का जो है उसे उसका अधिकार जो होगा वो ये जो है आपका 42 है।
आर्टिकल, ओके, अच्छा, आर्ट क्वेश्चन पूछा गया था एक बुक से, 400 डेज जो है इस नाम की पुस्तक जो है किसकी है? बहुत ही फेमस राइटर हैं चेतन भगत। इनकी जो जितनी भी बुक हैं वो याद कर लीजिए क्योंकि सारी बुक जो हैं पूछी जाती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है चेतन भगत, तो इनका नाम याद रख लीजिए। और ये जो है बहुत फेमस जो है राइटर हैं, ओके। उनके नाम पर जो है बहुत सारी एक, एक है इनकी हाफ गर्लफ्रेंड, ओके। तो ये भी जो है बहुत ज़्यादा बिकी हुई है बुक पुस्तक, तो इसलिए इसका क्वेश्चन पूछा जाता है, ओके। तो ये जो है आप याद रख लीजिएगा, ओके। चलिए, तो यहाँ पर तो हमने देख लिया कि क्वेश्चन कौन कौन से आए हैं, ओके। अब आपको एक कुछ क्वेश्चन मैं बताऊंगा जो कि आपको एग्जाम में आ सकते हैं। और एक और चीज़ मैं बोलूँगा कि ये क्वेश्चन जो मैं करा रहा हूँ वो सिर्फ आपको झलक मात्र है। जो मैं टेस्ट कराऊंगा वो आपको छः बजे जो है आपको पूरा टेस्ट कराऊंगा, ओके। वो टेस्ट जो है आपको इसी प्रकार का रहेगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहा है 400 मीटर लंबी ट्रेन 300 मीटर लंबे पुल को पार करती है 70 सेकंड में, तो ट्रेन की गति क्या है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन इसको करने का बहुत सिंपल है कि मैं एक क्वेश्चन कराऊंगा, एक क्वेश्चन आप मैं करूंगा, दूसरा क्वेश्चन आपको मैं करने के लिए दूंगा, ओके। तो यहाँ पर देखेंगे 400 और 300 क्या है, अगर याद रखेंगे पुल को पार कर रही है, यानी कि वो पुल को पार कर, इसे मान लीजिए ये पुल है, ओके, और ये ट्रेन है, ये कोई ट्रेन है, ट्रेन पार करेगी तो यहाँ से यहाँ तक पार करेगी, यहाँ से यहाँ तक ही होगी। तो ये टोटल लंबाई जो है हमारी ये यहाँ से यानी कि पुल और किसकी हो जाएगी, जुड़ जाएगी आपकी ट्रेन की। तो ट्रेन और पुल की जो लंबाई जुड़ जाएगी तो कितनी, 300 ये 400 हो गई, ओके। और यहाँ पर हो गया 70 सेकंड, ये हो गया 70 सेकंड। आपसे पूछा गया स्पीड, स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। देखिए मैं इतना जो है डिटेल में अभी इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि आप टेस्ट करेंगे तो डिटेल भी बताएंगे और ट्रिक भी बताएंगे, ओके। तो 0 से 0 काट दीजिएगा, 7 से 7 काट दीजिए, 10 मीटर प्रति सेकंड आ गया, ओके। क्वेश्चन का आंसर किसमें है, किलोमीटर प्रति घंटा में है। अच्छा, किलोमीटर प्रति घंटा में है, हमें किसमें से जाना है, छोटे से बड़े में जाना है, छोटे से बड़े में आना है, किसमें आना है, छोटे से बड़े में आना है, छोटे से बड़े में जाना है, किसमें आना है, छोटे से बड़े में जाना है, तो बड़े का इंटू कर दीजिए, बड़े का इंटू कर दीजिए, पाँच दूनी दस, ओके, दो और अठारह तिया कितने होंगे, थर्टी सिक्स, अठारह दूनी छत्तीस ऑप्शन आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है आपको यही करना है, करके मुझे बताइएगा, दोनों की स्पीड जोड़ दीजिए और 45 का भाग लगा दीजिए, बस आपका आंसर आ जाएगा। आंसर कमेंट मुझे करिएगा, ठीक है, ओके। ये क्वेश्चन मैं करा नहीं रहा हूँ, आपको प्रैक्टिस टेस्ट में कराऊंगा, ओके। अगला क्वेश्चन दिया है, नियत किया गया है कि सात सौ अस्सी रुपये को पी क्यू आर में 1 2 3 के अनुपात में जो दिया जाता है, लेकिन गलती से उसका अनुपात एक बटे दो, एक बटे तीन, एक बटे चार अनुपात हो जाता है, तो क्यू एक जो है वो इस गलती से क्यू को कितनी हानि हुई है, क्यू को कितनी इस गलती से हानि हुई है। देखिए मैं ट्रिक बता देता हूं, पहले आपको बेसिक बताऊंगा तो बेसिक में भी बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, ओके। तो वह ट्रिक क्या है, बहुत सिंपल है, 1 2 3 आपका अनुपात जो है हमें दिया है, एक अनुपात, दो अनुपात और तीन अनुपात हमें दिया हुआ है। इसका टोटल अगर हम करेंगे तो छः होता है, ओके। नीचे जो अनुपात दिया है वो कितना दिया है, एक अनुपात दो, ओके, एक अनुपात तीन और एक अनुपात चार दिया है। इनका एलसीएम लेंगे अगर आप एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा भाई, एलसीएम आएगा आपका बारह। ओके, तो बारह का इसमें इंटू करिए, बारह का इसमें इंटू करिए, बारह का इसमें इंटू करेंगे, बारह का दो में इंटू करेंगे तो कितना आएगा छः। ओके, इसमें इंटू करेंगे तो तीन चौक बारह। ओके, यहाँ पर करेंगे चार तीन बारह। ओके, ये आ गए। इसका टोटल कितना है, ये छः और चार दस, दस से तेरह हो गए, तेरह हो गए। अब एक चीज़ मुझे बताइएगा, यहाँ पर जो हमारी चीज़ बदलना नहीं चाहिए वो क्या बदलना नहीं चाहिए, क्या चीज़ हमें यहाँ पर बदलना नहीं चाहिए। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बोल रहा हूँ मैं ये। ओके, क्या चीज़ यहाँ पर जो है बदलना नहीं चाहिए। ओके, चलिए बताइएगा मुझे इसमें से क्या चीज़ बदलना नहीं चाहिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कमेंट कर दीजिएगा मुझे इसमें से क्या चीज़ बदलना चाहिए। यहाँ तक तो मैं ये लिख रहा हूँ, ओके फोर और यहाँ पर हो गया थ्री और ये बराबर थर्टीन हो गया। ओके, तो ये बदलना ये नहीं चाहिए, अनुपात का जो टोटल है वो यहाँ पर बदलना नहीं चाहिए। ओके, तो अनुपात का टोटल नहीं बदलना चाहिए, तो यहाँ पर आप तेरह का गुणा कर दी, यहाँ पर छः का गुणा कर दी। मैं इस प्रकार से थोड़ा सा यहाँ पर कर देता हूँ इसको। ओके, आपको यहाँ पर जो है सरल में समझ में जाएगा। तेरह का ऊपर गुणा करेंगे, ओके, तो तेरह एकम तेरह, ओके कितना आएगा, तेरह एकम तेरह, ओके तेरह आ गया मेरा। ओके, अनुपात तेरह दूनी छब्बीस हो गया, ये हो गया। ओके, और यहाँ पर कितना तेरह, तेरह दिए उनतालीस, ओके ये हो गया। यहाँ पर गुणा करा था हमने छः का, तो छः छः सॉरी हाँ आपका किसका करा था हमने, यहाँ पर दो था, तो छः दो कितना था, ओके ये करेंगे तो हम यहाँ पर ओके छः तीन अठारह, ओके यहाँ पर हो गया अठारह, ओके यहाँ पर कितना छः चौक चौबीस, ओके और छः तीन यहाँ पर कितना हो गया, छः तीन अठारह, ओके फिर से हो गया छः तीन अठारह, ओके तो यहाँ पर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, अच्छा एक मिनट रुकिए, छः तीन अठारह नहीं, छः छत्तीस, ओके छत्तीस आएगा भाई यहाँ पर ना छत्तीस आएगा, तभी तो यहाँ पर देखेंगे जोड़ेंगे तो हमारा सेवेंटी एट आ गया, यहाँ पर जोड़ेंगे सेवेंटी एट, अब ये दोनों समान हो गए कि नहीं हो गए। अब अठहत्तर की जो वैल्यू है वो कितनी है, सात सौ अस्सी है, ओके दस, एक की वैल्यू कितनी है, दस है, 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 यानी कि ये कितना गुना है, दस गुना हो गया, कितना गुना हो गया, दस गुना हो गया। ओके, अब आपसे पूछा क्या है कि क्यू की जो क्यू में कितनी कमी आई है, ये क्यू है, ये है क्यू, यहाँ पर पी था, यहाँ पर क्यू था, यहाँ पर आर था, ये ना कितनी कमी आई, दो की कमी आई, दो का इंटू दस में कर दीजिए, कितना आ जाएगा, बीस की कमी जाएगी। ऑप्शन कहाँ है, ऑप्शन नंबर थर्ड में। ओके, ये तो मैंने आपको समझाया करा, बाकी आप जो है इस क्वेश्चन करिए, बहुत सिंपल है क्वेश्चन, ये वाला भी करके मुझे कमेंट बताइएगा क्या क्वेश्चन का आंसर है, जल्दी से कमेंट कर दीजिएगा। ओके, तब तक आप अगला क्वेश्चन मुझे, मैं आपको अगला क्वेश्चन करके दिखाता हूँ। अगला क्वेश्चन क्या दिया है, करिएगा, कमेंट करेंगे, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, सिंपल क्वेश्चन है, कमेंट करिएगा। ओके, क्वेश्चन दिया है नौ वर्ष ब्याज, नौ वर्ष बाद जो है ब्याज के रूप में छः हज़ार सात सौ रुपये का भुगतान किया, ओके किया। उसने पहले दो वर्षों के लिए दस प्रतिशत, अगले तीन वर्षों के लिए पाँच प्रतिशत और शेष वर्ष के लिए जो आठ प्रतिशत की दर जो है से उसने धनराशि का उधार जो है लिया है। तो उसने कुल कितनी धनराशि ली है, तो उल्टा दे दिया है कि आपको पहले दे दिया है कि उसने इतना ब्याज चुकाया है, फिर आपको वर्ष दिए हैं सारे के सारे। तो एक चीज़ ध्यान रखेंगे, साधारण ब्याज क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट होता है। क्या है सिंपल इंटरेस्ट होता है, आपकी rate into rate into rate into समय। क्या होता है साधारण ब्याज, क्या होता है, रेट इनटू समय, रेट इनटू समय। ओके, तो भैया रेट इनटू समय कर लीजिएगा। तो देखिएगा दो वर्ष के लिए वो क्या कर रहा है, पहले दो वर्ष के लिए कर रहा है और दो वर्ष में कितना ब्याज ले रहा है भाई, कितना ब्याज ले रहा है दो वर्ष के लिए, दस प्रतिशत पे, ओके। अगले तीन वर्ष के लिए अगर बात करें, अगले तीन वर्ष के लिए जो ब्याज ले रहा है वो कितना ले रहा है आपका, ओके, पाँच परसेंट का लिए, ओके, ये अच्छा ये बीस परसेंट हो गया, ये पाँच परसेंट हो गया, दस नहीं है भाई, बीस परसेंट सॉरी, ओके। और अगले के अगले वर्ष के लिए अगर हम बात करें तो ये अगला जो है उसने बोला नौ वर्ष, अगला नौ वर्ष, पूरा नौ वर्ष है तो अगला वर्ष बचेगा भैया, अगले चार वर्ष बचेंगे तो कितने पे, आठ परसेंट की है, ओके। तो हमें क्या करना है, हमें चाहिए क्या, हमें साधारण ब्याज चाहिए, हमें साधारण ब्याज चाहिए, हमें सिंपल इंटरेस्ट चाहिए, क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट दिया है हमें, तो इसमें गुणा कर लिए सबका एक दूसरे में, ओके। जब गुणा करेंगे तो हम क्या पाएंगे, ये हो गया बीस परसेंट, अच्छा ये दस था, दस ही था ना, दस कहाँ, दस ही था, बीस परसेंट हो गया, प्लस कर दीजिए पंद्रह हो गया, ठीक है, ओके, और ये प्लस कर दिए चार आठ चौक बत्तीस, ओके, तो बत्तीस, ये कितना हो गया भैया, कर दीजिएगा, करेंगे तो हमारे पास सिक्सटी सेवन कितना बढ़ेगा, सिक्सटी सेवन परसेंट बढ़ेगा, और सिक्सटी सेवन परसेंट कितना है, सिक्स डबल जीरो, ओके, इसके बराबर है, तो काट दीजिए भैया, परसेंट से जीरो काट दिए। अच्छा हमें चाहिए क्या, बहुत सिंपल है, हमें चाहिए क्या पहले तो हमें चाहिए आ, कुछ नहीं, हमें ये जो है उधार धनराशि चाहिए। धनराशि कितनी होगी, हंड्रेड परसेंट होती है, धनराशि कोई भी होगी हंड्रेड परसेंट होगी, ओके, कितनी होगी धनराशि, हंड्रेड परसेंट। सिक्सटी सेवन को वन परसेंट हमारा कितना आ गया, सौ आ गया, ओके, सौ आ गया, तो एक पर सौ परसेंट कितना होगा, तो आपका सौ होगा दस हज़ार, कितना होगा दस हज़ार, ऑप्शन नंबर थर्ड है। सिंपल क्वेश्चन है, अभी मैंने थोड़ा समझाया नहीं है ज़्यादातर, ओके, बस आपको कराया, इस क्वेश्चन करिएगा, करने के बाद मुझे कमेंट करिएंगे, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन दिया है आपको उन्नीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त, एक वृत्त का क्षेत्रफल जो है उन्नीस सेंटीमीटर वाले आधार वाले जो है आपके त्रिभुज का क्षेत्रफल के बराबर है, तो त्रिभुज की संगत ऊंचाई क्या है। बहुत सिंपल, त्रिभुज का अगर वर्ग का अगर हम बात करें, वर्ग का जो एरिया होता है वो पाई आर स्क्वायर होता है और त्रिभुज का होता है वन बाई टू आधार गुणा ऊंचाई, ओके, आधार गुणा ऊंचाई, तो उसको आधार दिया उन्नीस और ऊंचाई कितनी दी है आपको पता नहीं है, आपको पूछी है। अगर आर की वैल्यू यहाँ पर जो है कितनी दी है, मैं आर की वैल्यू यहाँ पर लिख देता हूँ, आर की वैल्यू जो दी है वो उन्नीस दी है, ओके, कितनी दी है, उन्नीस दी है, तो यहाँ पर पाई की वैल्यू तो मैं लिख ही देता हूँ, उन्नीस इंटू उन्नीस लिख देता हूँ या उन्नीस इंटू दो बार लिख देता हूँ, ठीक है, तो ये ओके दो बार लिख देता हूँ, तो एक बार उन्नीस कट जाएगा मेरा, ओके, तो कितना बचेगा आपका, बचेगा यहाँ पर क्या बचा पाई, ओके, और यहाँ पर बचा आपका एक उन्नीस यहाँ पर बचा ही है, ओके, और यहाँ पर इंटू में टू बचा है और एच बचा है यहाँ पर, ठीक है, तो कितना हो गया उन्नीस दूनी उन्नीस दूनी अड़तीस, अड़तीस पाई हो गया, ओके, कितना अड़तीस पाई। अब इसको मैं डायरेक्ट कैसे कर सकता हूँ, और जब भी आपको वर्ग की, वर्ग की क्या दी हो, त्रिज्या दी हो, और आपको आधार का क्या दिया हो, या तो क्षेत्रफल मतलब ऊंचाई दी हो या बेस दिया हो, कुछ भी दिया हो, तो दोनों को काट दीजिए, पाई रख दीजिए, और आपको उन्नीस ये दिया है, ओके, और इंटू में टू दिया है, तो ये हो जाएगा अड़तीस, अड़तीस पाई, ओके, अड़तीस पाई जो है इसकी हाइट या फिर बेस आ जाएगा, अगर बेस दिया है तो हाइट आएगी, हाइट दी तो बेस दिया, बेस आएगा, या फिर त्रिज्या दी हो, त्रिज्या होगी, त्रिज्या, त्रिज्या तो दी होगी क्योंकि त्रिज्या ही सिंपल है, ओके, तो ये जो है यहाँ पर हमारा आंसर इस प्रकार से जाएगा अड़तीस पाई, ओके, ये अड़तीस पाई जाएगा, ओके, डायरेक्ट करना है, ओके, डायरेक्ट करना है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। अगला क्वेश्चन जो है इसी प्रकार से है, वो भी कर दीजिएगा, ओके।
चलिए इसके बाद जो क्वेश्चन है वो देख लीजिएगा। अच्छा, ये क्वेश्चन वगैरह जो है आप मैं आपको कराऊंगा कब, अगली जो छः बजे जो है आपकी वीडियो आएगी टेस्ट के लिए उसमें कराऊंगा। प्लीज़ मुझे जो है क्वेश्चन कमेंट जो मैंने पूछे हैं वो प्लीज़ मुझे बताएंगे। इस क्वेश्चन को बहुत सिंपल से हम कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को पढ़ के मुझे कमेंट का कमेंट करके आंसर बताइएगा क्या क्वेश्चन का आंसर है। तो मैं इसको short trick से भी कराऊंगा, दस सेकंड से भी कम समय लगेंगे। ओके, तो फ्रेंड अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching this video. Best आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।